हेलो गाइस कैसे हैं आप सब स्वागत आपका हमारे यूडूब चैनल टेक्नोई स्पार्क पर तो गाइस आज से हमें एक न्यू गेम की सीरीज चालू करने जा रहे हैं जिसका नाम है बिल्डर सेमुलेटर सो बेसिकली गाइस इस गेम में हमको पाउंडिशन शीलिंग वाल विंडो एंड डॉर्स और इंट्रेटर डिजाइन जैसे काफी काम करने पड़ेंगे जो भी हमको एक हाउस को बिल्ड करने में लगते हैं तो हमें ज्यादा बातें नहीं करता हूं और स लॉच Sugden सेड़ लॉफ हराँ सकते हैं को बिल्ड कर सकते हैं और बबाताँ है किहां जैसके में लाइज सेगे और सेव एप्सक्रण कर सकते हैं और लगति पेषज्टीन् less T को बिल कर सकते हैं तो अब यहाद बाते ना करते हुए हम कॉंट्रेक्ट के मिशन को बिगेन कर लेते हैं लगानी सिखाए जाएंगी तो अभी मैंने इसको स्टार्ट कर दिया है और नीचे लिख के रहा है दा लॉंगेस्ट हाउस इन लोकेटेट इन खाव याई थाइलेंड एंड स्टैचेस फोर नैंटीटीटू मिटर लॉंग वैसी यह नॉलिच के लिए हमको पता होना चाहिए और ठेकिन फैक्ट में लिख क्या रहा है जापान में एक बिल्डिंग है जो सिर्फ ग्लासे से बनी हुए और उसके फाइप लोर है और वैसे यह काफी ज़्यादा आसम बात है और वेड़ गाईज अभी मुझे धीरे धीरे गेम का साउंट आने लगा है जो मुजिक काफी ज़्यादा प्यारा है और पता नहीं है बाई बिल्डेर कौन है जो हमको पता नहीं पका रहा है तो अभी आप देख सकते हैं इस गेम के ग्राफिक्स को इस टाबर दिख रहा है तो अभी हम इसको ऊपर चरकते हैं और देख सकते हैं यहां पर एक नोट रखा हुआ है जिसको हम उठा तो नहीं सकते हैं यहां पर कुछ समान रखा और काइज यहां पर अक्क्त क्रॉष वो गास के भाइए हम इस क्रॉष यहां आन। एस गेम में लिट ना है मैं आपको इस गेम के ग्राफिक्स दिखाने आए था?" तो अभी आप देख सकते हैं और अभी चलते हैं हम अपने मेन एडिया के तरफ जहां पर हमको लेवर बनकर काम करना पड़ेगा तो यह रही वो जगह है इसमें देखते हैं यहां पर हमको सबसे पहले करने हैं तो अभी मैं सबल निकाल लेता हूं और फटा-फट से यहां पर को डिक कर लेता हूं अब ऐसे काफी ज़्यादा सेटिस्वाइंग लग रहा है मुझको अगर ऐसे कोई फांडेशन डिक होने लगे तो घर बनाना तो द में परचेस करनी है तो अभी मैं सोचा हूं इंके 100 पीस हम परचेस कर लेते हैं बाकि नीचे सेल का भी करो सार्ट आए जो बच जाएगा हम उनको सेल कर देंगे तो सबसे पहले लगेगी हमारी फोंबर्ग मैं इसको प्लेश कर लेता हूं यह ज़्दा रही है पॉबाई ये तो काफी ज़्यादा सैटिस्वाइंग दा है लेट्स को गाई तो अभी सारी के सारी फामवक्स भी लग गई है और अभी बार यह रेंफोर्स्मेंट लगाने की तो यह रही हमारी रेंफोर्स्मेंट अब मैं इसको भी लगा लेता हूं लाइन से और इसकी साउंड थोड़ी चुबने वाली से लगा रही है व्यासे साउंड इसकी काफी ज्यादा रियलिस्टिक है यहां पर चूट गए को कौक्री लिडिक है इसको ब्रयुसे सब प रहे मैं यहां पर बता रहे हैं कि क Recogn क Ś्क कर लेता हूं तो अब यहां पर देखते हैं क्या क्या समान चीए तो यह सबल अपने को उठा उठा के डालते हैं जाकर नीजिस के अंदर ओके गाइस तो हमें इसको सामने सी डालना पड़ेगा फटा पट्टे पाच और यह लाश्ट छह सबल भरकर हमने सेंड डाल दिया है औ यह स्बिन इसको जाना पड़िए और मिरे खाल से तीन सर्वलवर कर हम को सालनी पड़ेगी और छोन पर डिए पहले हम छो दो पानी पर भांतर 시청 और वेट यहां पर हम जाकुनी पारे हैं और मेरे ख्याल से मुझे इस लख़डी के पुल पर जाना पड़ेगा पानी के लिए और वेट गाइस भाई कितना समने जा रहा है भाई यह और वैसे मुझे समझ में नहीं आरा हमको पानी कहां पर मिलेगा लिए फ्यू मूमेंट्स लेटर वोल्राइट गाइस मैं इतनी देर से पानी को हर जगह डून चुका हूँ और अब हमें पता चलना है अम पानी की वकेट अपने जेम में लेगे गूम्ते हैं और वो भी पानी बरकर और इसमें पानी भी अनलिम्टेट आता है भाई मतलब मैं चार बार डाल चुका हूं पिर भी पानी खतम नहीं है में अमलुक का पर सही है भाई इससे हमारी काम बच रहा है तो अभी मैं मसीन को start कर देता हूँ और इसको सही से place कर लेते हैं ताक लिए हम जब इसमें डाले तो ये फैले नहीं लेट्स को गाईस तो अभी ये complete हो गया है तो अभी मैं इस concrete को बील वैरों में डाल देता हूँ लेट्स को और अब बार ये concrete डाले पर बेड़ सबसे पहले हमको switch on करना है एक-एक डॉल रखाता है हर एक सकिंड का तो वाई बिजली तो बचाएंगे हम इसके साथ और अपने पैसे भी बचाएंगे तो अभी मैं इस concrete को पूरे formulations में भर देता हूँ अभी formulations तो complete नहीं हुई पर हमारा concrete खतम हो गया है पर एक बात यह अच्छी है हमको फिर से concrete नहीं बना रहा पड़ेगा क्योंकि हमारा पहले का बचा हुआ इसमें अभी भी रखा हुआ है तो मैं इस ही कोई अपने बिल वैरों में फिर से डाल लेता हूँ और अब बाकी के बच्छे हुए formulations में भी मैं इस concrete को भर देता हूँ और अब हमारा यह mission complete हो गया है और इसको हमने बहुत ही अच्छे से पूरा करा है और यह काफी ज्यादा साफ और मजबूत है और यह मैं नहीं यह मेरा दोस्त विल्ट डेर कह रहा है और यह builder हमको एक तीम में बता रहा है बाई एक सकीन के लिए भी मदद नहीं करी इसने अपने आपको टीम में बता रहा है पर कोई नहीं अभी चलते हम अपनी next mission की तरह तो अभी हमारा contract number two start हो गया है और जिसके घर में अभी हम आई हुए है उसका नाम है जॉन तो वैसे अभी आप देख सकते हो इसका घर almost complete हो गया है पर इसके घर में अभी gate और फिर गया नहीं लगी है क्योंकि इसने जिनका structure को बलाया था उनका time खतम हो गया और वो काम करे बिना ही चले गया तो इसने अभी हमको बलाया है ताकि हम इसका काम पूरा कर सकें तो अभी हम इसके दोर और four windows को purchase करना है तो अभी सबसे पहले मैं लगाऊँगा इस दोर को इसको adjust करके यहाँ पर place कर देते हैं और इस जॉन के लिए हम लगाने वाले हैं बहुत ही बड़ी है design का डोर जो कि black कलर में है काफी ज्यादा मस्त लग रहा है तो अभी मैं तीन दोर को place कर लेता और यह हमारा लास्ट इसको भी हमने place कर लिया है तो अभी बार यहाँ पर screw को tight करने के लिए जिसके लिए चाहिए होगी drill machine तो अभी हम फटा-फट से drill machine से इन screw को भी tight कर देता हूँ गेट लगा नहीं में निकाल से बाहर से नहीं भाई बाहर तो कुछ और ही है यह हाथ से और हाँ यहाँ यहाँ पर हाथ सी काम चल जाएगा उस तो यह लगा रहा है तो अभी पहला गेट हमने लगा दिया है और यह properly work भी कर रहा है बिना आवाज के तो यहाँ पर भूत का तो बिर्फुल भी नहीं है क्योंकि भाई बहुत उसी घर में आते हैं जिस घर का गेट अवाज करता है तो अभी मैं बाकी के बच्छे डोर्स के भी इसको को टाइट करकर उनको बढ़िया तरीके से लगा देता हूं लेट्स को गाई तो अभी हमारा लास्ट गेट भी और मैंने चार क्यों गई दी ती मेरे खाल से यहां पर एक बच्छो हुई है हाँ यह रही वाई तो अभी मैं इसको भी बढ़िया करके प्लेस कर लेता हूं हाँ ऐसे परफ्राक्ट लेट्स को तो अभी बार यह इनके भी इसक्रू को टाइट करने की तो अभी मैं मिलता चुई थी और इसका भी काम कम्पीट हो गया है तो यहां पर यह पता नहीं धक्कन जासे हमको लगाने अपनी क्रिक्यों के साइड में तो अभी मैं इनको भी फटा फट से लगा लेता हूं और लाइड गया तो अभी मैंने सारी विंडो के साइड के रखकन को लगा लिया है और अब यहां पर इनके हमें बोट को एड़स्ट करके प्लेस करना पड़ेगा तो इनको भी भाई फटा-फट से कर लेते हैं लट्स गो गाइश तो अभी मैंने सारी बिंडोस के अंदर से तो इन प्लेट्स को सही कर दिया है बाकी बाहर से भी सारे होई गए लगबग और बस यह लाश्ट बच्छी हुई है और इसी के साथ हमारा और इसी के साथ हमारे जॉन भाई साथ का गर कम्प्लिट हो चुका है और अब जॉन काफी जाजा खुस हो जाएगा और इस जॉन को भी मैचे से समझा दूँगा कि भाई अगली बार घर बनवाएगा तो हम इसे बनवाई हो क्योंकि हम घर आदा दूरा छोड़के नहीं जाते हैं सो गैस आज की वीडियो में हमने दो कंट्रेक्ट को पूरा कर लिया है तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राब करना ना भूलें हम मिलते हैं इसी के नेक्स्ट वीडियो में किसी नया टॉपिक के साथ तब तक के लिए टाड़ावाई, सी यू